Hi friends, welcome to my channel और welcome back to another video. तो आप लोग ये सोच रहे हो कि आज मतलब मैं यहाँ कहाँ पर हूँ, तो आज यहाँ से शुरू होने वाली है हमारी osaka की travel सीरीज़। और ये देखो कौन आ गए पीछे। तो आज से शुरू होंगी। एक्चुअली हम osaka जा रहे हैं और पाँच दिनों का हमारा प्लान है और osaka और क्योतो दोनों कवर करने वाले हैं। तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहे और और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार कर दो। और ये देखो हमारी पीछे गैंग खड़ी है पूरी। और हम एक पार्किंग प्लेस पर अभी रुके हैं ब्रेक के लिए। और हम <laughs> और हम जहाँ पर रहते हैं tsukuba में, वहाँ से osaka का रास्ता होता है बाई कार पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ किलोमीटर और I think छः से सात घंटे लगते हैं। तो अभी ऐसा है कि हमने डेढ़ सौ किलोमीटर कवर कर लिया है और बस आगे का रास्ता कवर करना बाकी है। और आज ऐसा है कि बारिश हो रही है, कभी कभी क्लाउडी वेदर, कभी कभी बारिश आ रही है, लेकिन नज़ारा यहाँ पर क्या मस्त है। ये देखो इतने अच्छे माउंटेन दिख रहे हैं यहाँ से, पूरी ऐसे ग्रीनरी ग्रीनरी। और यहाँ अभी स्प्रिंग की सीज़न चल रही है तो बहुत ही मस्त ग्रीनरी दिख रही है, माउंटेन ऐसे मस्त दिख रहे हैं। और ये वाली पार्किंग प्लेस पर हम रुके थे, फैमिली मार्ट है यहाँ पर, रेस्टोरेंट है। बारिश हो रही है हल्की हल्की।
यह है आपकी यूट्यूबर।
<laughs> ये देखो दोस्तों, बाहर हो रही है जोरदार बारिश। तो अभी हमारा लंच का टाइम हो रहा है, तो हम ऐसे लंच कर रहे हैं। ये कार की सीट
देखो जैसे किसी की शादी में आए हो।
<laughs> ये कार की सीट देखो हमने फाड़ दी और हम ऐसे बैठे हैं लंच के लिए।
મને લીધી આવતારો બધા જમવા.
चलो दोस्तों खाना खाने, लंच करने हमारे साथ। और अभी ऐसा है कि यहाँ पर मतलब बारिश इतनी ज़्यादा है, मतलब आगे की गाड़ी मुश्किल से दिख रही है। और अभी एक सौ चौदह किलोमीटर अभी भी रास्ता है हमारा osaka के लिए, तो देखते हैं। और आज हमारा ऐसा प्लान था कि हम जाके मतलब अगर हम साढ़े चार पाँच बजे टाइम से पहुँच गए तो हम उमेदा बिल्डिंग जो वहाँ की है वो देखेंगे, तो वो वाला <laughs> देखने का प्लान था हमारा, लेकिन वो आज ऐसे वेदर में तो पॉसिबल नहीं है। तो अभी देखते हैं कि हम शायद हमारी जो एयरबीएनबी बुक की है हम डायरेक्ट वहीं पर जाएंगे। अभी बहुत बारिश है इधर।
लेकिन अच्छा है।
हाँ लेकिन अच्छा है ऐसा, मतलब बैठ के एंजॉय कर सकते हो अंदर से, लेकिन बाहर नहीं निकल सकते हो, फॉग बहुत है।
फोर थर्टी किलोमीटर काट फोर थर्टी किलोमीटर काट लिया। One forty one forty
okay okay one forty बाकी है टोटल अभी।
और फोर थर्टी
हाँ फोर थर्टी हमने रास्ता काट लिया। और दोस्तों मैंने हेयर कटिंग कटवाई है, बाल कटवाए अपने, please comment करना कि क्या <laughs> Hair cutting करवाया है, प्लीज कमेंट करना कैसे लग रहा है।
hair hair cutting कटवाई है। Bye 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 bye.
स्पेशल मैंने ये trip के लिए कटवाया है।
Two thousand years later.
और अभी ऐसा है कि शाम के बज चुके हैं सवा छः और हम osaka पहुंच गए हैं, अभी एंटर हो गए हैं। और osaka में सवा छः बजे धूप है, सोचो आप। हम जहाँ पर बीच में से बीच वाले रास्ते से आए थे वहाँ पर पूरा बारिश वाला वेदर था और यहाँ पर धूप है, तो अच्छा वेदर तो अच्छा है।
Hi friends, तो अभी ऐसा है कि हम एयरबीएनबी में आ चुके हैं और अभी बज रहे पौने आठ और खाने की तैयारी मतलब हम कर रहे हैं। और खाने में ऐसा है कि दोपहर का हमारा बच गया था जो हम लंच घर के घर से बना के लाए थे, तो बस वही हम आज खाने वाले हैं, क्योंकि वो बचा है तो वो फेंक तो नहीं सकते, तो वो हमें यूज़ करना है, तो वो अभी हमारे सबके लिए इनफ है। और एयरबीएनबी का टूर मैं आपको कल सुबह आराम से दूंगी। और बस अभी हम खाने की तैयारी करते हैं। और ये लाइट कौन कर रहा है?
मैं मैं कुछ नहीं, यहाँ से बाहर जाने का रास्ता, बॉयज के पास जाने का रास्ता।
नीरू क्या ढूंढ रही हो? और अभी हम सब लोग <laughs> और और अभी कैसा है एयरबीएनबी में ऐसा है, हमें लगा था पहले कि एयरबीएनबी में जॉइंट होगा, मतलब जॉइंट बेडरूम्स और किचन वगैरह होगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि दो अलग अलग रूम है। तो ऐसा है कि बॉयज़ लोग की बाजू वाली रूम है और हम गर्ल्स इधर है। तो हम ऐसा है कि हम बीच में से ऐसे देख नहीं सकते कि वो लोग क्या कर रहे हैं क्या। तो हम ऐसा सोच रहे हैं कि मतलब हम अभी जाएंगे बाजू में और हम डिनर वगैरह करेंगे वहाँ पर। और यहाँ का तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और सब इतना अच्छा लग रहा है अभी कि फ्रेश हो गए सब और नाइट ड्रेस में आ गए हैं। और वहाँ से tsukuba से यहाँ पर osaka आने का तो ऐसा हुआ था कि बहुत ऐसे लंबा रास्ता था। हम साढ़े आठ बजे निकले थे और हम होटल में I think सवा सात बजे आए। और ये रहा बॉयज़ का रूम। क्या क्या हो रहा है अंदर?
આજુબાજુ ન જતા એમ।
और ये है बॉयज़ की रूम।
હેલો. ઓલું બધું અંદર. હા, જોજો ભાઈ.
Friends good morning. तो अभी सुबह के बज चुके हैं साढ़े आठ के करीब और ये व्यू है हमारी एयरबीएनबी के बाहर का। एक्चुअली हमारी एयरबीएनबी का जो रूम है वो नाइन्थ फ्लोर पर है और उससे ये osaka क्या मस्त दिखता है, इसका व्यू देख लो भाई osaka आप घर बैठे बैठे। तो अब चलते हैं हमारी रूम की ओर। एक्चुअली दो रूम है, एक ये वाला है और एक वो वाला, दोनों सेम ही है। और इसमें इस तरह का पासवर्ड है। और खुल जा सिम सिम। तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से। यहाँ पर घर में पहनने के लिए चप्पल है और इधर है वॉशरूम ये वाला। और फिर यहाँ से अंदर करते यहाँ से अंदर आते हुए ये है हमारा छोटा सा किचन। तो किचन एक्चुअली बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा ही है। और ये है इंडक्शन गैस और इसमें थोड़े बहुत बर्तन है।
और ये वाला है फ्रिज हमारा, ऊपर है माइक्रोवेव, यहाँ पर जैकेट टांग सकते हो आप। ये वाला है सोफ़ा। एक्चुअली ऐसा है कि ये एयरबीएनबी का रूम छोटा है, मतलब किचन और ऐसे लिविंग रूम अटैच है। यहाँ पर दो चेयर है और ये वाला बैठ के आप खाना एंजॉय कर सकते हो। ड्रायर है, फिर टिश्यू बॉक्स है और टॉवल वगैरह भी दिए हैं उन लोगों ने। और ओ ये वाला है बेडरूम और यहाँ पर दिव्यांग भाई काम कर रहे हैं। तो ये है हमारा छोटा सा बेडरूम, डबल बेड के दो बेड है और फुतोन वगैरह भी दिए हुए हैं उन्होंने, और एक्स्ट्रा फुतोन अगर चाहिए तो वो भी है। और टीवी है जो हमने स्टार्ट नहीं की है, पता नहीं शुरू है या बंद है। और एसी है। फिर मैं यहाँ से बाहर का दिखाती हूँ आपको व्यू पीछे का। इन्होंने इन्होंने लिक्विड वगैरह भी दिया है लॉन्ड्री के लिए। और ये है हमारी पीछे की छोटी सी बालकनी, और यहाँ से भी आपको मस्त व्यू मिलेगा। वो वो देखो वहाँ पर मेट्रो जा रही है, व्यू बहुत ही अच्छा है। और इस वाले एयरबीएनबी का मैं बता दूं, हमारा दो नाइट का या तीन दिन और दो रात का यहाँ पर सत्रह हज़ार येन है, तो बहुत ही सस्ता है। सत्रह हज़ार येन यानी कि मतलब osaka में तो बहुत ही कम है, क्योंकि osaka टोक्यो बहुत ही महंगे सिटी है, तो उसके कंपैरिजन में यहाँ का जो रेंट है वो बहुत ही सत्रह हज़ार दो नाइट के लिए तो अच्छा है। तो बस ये है एयरबीएनबी का टूर। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। और बस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।